hijab wali khubsurat ladki. एक छोटे से शहर में एक खूबसूरत लड़की रहती थी। उसका नाम आलिया था। आलिया का परिवार मुस्लिम था और वह हिजाब पहनती थी। आलिया बहुत अच्छी लड़की थी। वह पढ़ाई में बहुत अच्छी थी और वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहती थी। एक दिन आलिया एक नए लड़के से मिली। उसका नाम समीर था। समीर भी पढ़ाई में अच्छा था और वह भी दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहता था। आलिया और समीर जल्द ही दोस्त बन गए। वे एक साथ पढ़ाई करते थे और वे एक साथ खेलते थे। एक दिन आलिया और समीर एक साथ एक पार्क में घूम रहे थे। वे एक पेड़ के नीचे बैठे हुए बातें कर रहे थे। आलिया ने समीर को बताया कि वह हिजाब पहनती है क्योंकि वह अपने धर्म को मानती है। समीर ने आलिया को बताया कि वह उसकी हिजाब में बहुत खूबसूरत लगती है। समीर और आलिया एक दूसरे से प्यार करने लगे। वे एक साथ समय बिताना पसंद करते थे। वे एक दूसरे के बारे में सब कुछ जानते थे। एक दिन समीर ने आलिया से शादी करने के लिए कहा। आलिया बहुत खुश हुई। उसने समीर को हाँ कह दिया। समीर और आलिया की शादी बहुत धूमधाम से हुई। सभी लोग उनकी शादी में शामिल हुए। समीर और आलिया एक खुशहाल शादीशुदा जीवन बिता रहे हैं। वे एक दूसरे से बहुत प्यार करते हैं। कहानी का विस्तार। आलिया एक खूबसूरत लड़की थी। उसके चेहरे पर हमेशा एक मुस्कान होती थी। उसकी आंखें बड़ी और काली थीं। उसके बाल लंबे और काले थे। वह हमेशा साफ सुथरी और अच्छी तरह से सजी धजी रहती थी। आलिया एक मेहनती छात्रा थी। वह हमेशा अपने लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए कड़ी मेहनत करती थी। वह एक प्रतिभाशाली संगीतकार भी थी। वह गाना और नृत्य करना पसंद करती थी। आलिया एक दयालु और मददगार लड़की थी। वह हमेशा दूसरों की मदद करने के लिए तैयार रहती थी। वह गरीब और जरूरतमंद लोगों की मदद करती थी। एक दिन आलिया एक गरीब परिवार की लड़की से मिली। उस लड़की का नाम रीना था। रीना के माता पिता की मृत्यु हो गई थी और वह अपने भाई बहनों के साथ एक अनाथालय में रहती थी। आलिया ने रीना को पढ़ाई में मदद करने का फैसला किया। वह रीना को हर दिन अनाथालय जाती थी और उसे पढ़ाती थी। रीना आलिया की मदद से पढ़ाई में बहुत अच्छी हो गई। उसने अपनी परीक्षा में बहुत अच्छे अंक प्राप्त किए। रीना आलिया की बहुत आभारी थी। उसने आलिया से कहा कि वह उसकी मदद के बिना कभी सफल नहीं हो सकती थी। आलिया की कहानी बताती है कि हिजाब पहनने वाली महिलाएं भी खूबसूरत, मेहनती और दयालु हो सकती हैं। वे भी समाज में योगदान दे सकती हैं। उदाहरण, हिजाब पहनने वाली कई खूब।